गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स यूटूब चनल इंडिया ओल्डेज में एक बार फिर से आपका स्वागत है आज हम गुर्जर पर्तिहरों से संबंदित सासक हैं वत्सराज इमनागबर सेकेंड इनके बारे में जानकरी प्राप्त करेंगे तो देखेगा स्टुडेंट्स एकजाम में कई बार जो पर्तिहर राजवन्स के जो सासक हैं से संबंदित क्यूसन पूछ लिये जाते हैं तो आप वीडियोज को अच्छे से द्हान से देखेगा ठीक है और इस वीडियो से पहले भी हमने गुर्जर पटिहारों के बारे में आप लोगों को काफी कुछ पढ़ाया है तो पहले वाले वीडियोज भी आप प्लेलिस्ट में जाके और देख सकते हैं ठीके तो चलिए पढ़ते हैं, गुर्जर पढ़तिहार सासक वत्सराज उम नागभड second का इतिहास सबसे पहले है गुर्जर पढ़तिहार सासक वत्सराज जो 765 से 800 इस्वीतक सासक था नागभड पर्थम के बाद उसके दो बत्थी जो ककुक तथा देवराज ने सासन किया वे दोनों निर्बल सासक थे जिनकी किसी भी उपलब्दी के बारे में पता नहीं चलता है गुर्जर पर्तिहार वन्स का चोथा सासक वत्सराज था वत्सराज देवराज का पुत्तर था वत्सराज को गुर्जर पर्तिहार वंस का वास्त्विक संस्तापक मन जाता है इसने कन्नोज के सासक इंद्रा यूद को हराया था ग्वालियर अभिलेक से पता चलता है कि उसने परसित भांडी वंस को प्राजित किया जिनकी राज्दानी संभवता है कन्नोज थी उसने बंगाल के सासक द्रहमपाल को भी प्राजित किया तथा एक महान समराज्जे की नीव डाली वत्सराज एक सक्तिसाली सासक था तथा उसने उत्तर भारत में एक समराज्जे की स्तापना की लेकिन उसे राष्ट्र कूर सासक धुरुवय ने बूरी तरहे प्राजित किया धुरुवय से भेभीत होकर वस्राज रेगिस्तान की ओर भाग गया था वस्राज के समय में जैन आचारी जिन सेन ने हरी वन्स पुरान की तथा उद्योतन सूरी ने कुवल्ले माला की रचना की थी वस्राज ने ओस्राज के मंदिरों का निर्मान करवाय था ओस्राज जैनोय सूर्य मंदिरों के लिए परशिद है ओस्राज के मंदिर महा मारू सली में बने है लेकिन ओसिया का हरी हर मंदिर पंचाय तन सली में बना हुआ है ठीक है तो दिहान में रखने वाली बात है कि जो ओसिया के मंदिर वो महामारू सली में बने हुए है लेकिन ओसिया का जो हरी हर मंदिर है वो है पंचाय तन सली में बना हुआ है ठीक है ओसिया राजस्तान में पर्तिहारों का पर्मु सक्ति का केंद्र था ओसिया जो जोद्पूर में के मंदिर पर्तिहार कालिन है ओसिया को राजस्तान का भूनेश्वर कहा जाता है ओसिया में सचिय माता या ओसिय माता का मंदिर है जिसमें महिसा सूर मर्दिनी की प्रतिमा स्थित है वत्सराज को रण हस्तिन भी कहा गया है तो ये इंपोर्टेंट बाते थी जो हम लोगों ने आपको वत्सराज के बारे में बताई जो एक्जाम की दस्टि से बहुत महत्तव बुण है अगला सासक है नागबर सेकिंड जो 800 से 833 स्वितक सासक रहा था वत्सराज का उत्रादिकारी उसका पुत्र नागबर द्वित्य था जिसने अपने परिवार की खोई हुई परतिष्टा को पुनह प्राप्त करने का प्रियास किया लेकिन वह अपने पूर्वच की भाती दुर्भा के साली सिध हुआ और उसे राश्ट्र कूर सासक गोविन त्रित्य से प्राजित होना पड़ा नागबर द्वित्य ने दूसरी दिशाओं में अपने तक्दिर आजमाई उसने कन्नोच प्राक्रमन कर धरमपाल के नामजद सासक चक्रायूद को पत्चूद किया तथा कन्नोच को परतिहार राज्य की राजधनी बनाया था अपने अधिनस्त सासक की प्राजे का बदला लेने के लिए दरमपाल ने तयारियां सुरू कर दी तथा संगर्ष्वी अवसंभावी हो गया था परतिहार सासक ने धरमपाल को प्राजित कर मुंगेर तक अधिकार कर लिया उसके पोते के ग्वालियर अभिले के अनुसार नागभट द्वित्ये ने अनर्थ अर्थात उत्री काठियावाड मालवा या मद्धे भारत मतस्य या पूर्वी राजपुताना की रात जो हिमाले का चेतर था तूरूसक जो पस्चिमी भारत के अरब निवासी थे तथा को सामबी चेतर में वत्सों को प्राजित किया नागभट द्वित्ये के अधियन परतिहार समराजे के सीमा में राजपुताना के भाग आदूनिक उत्तर परदेश का एक बड़ा भाग मद्धे भारत उत्तरी काठियावाड तदा आसपास के चेतर थे नागभट द्वित्ये का उत्तरा धिकारी उसका पुत्तर रामपद्र था जिसके तीन वर्सों के छोटे ससनकाल में पाल सासक देपाल की आकरामक नीतियों के कारण परतिहारों के सक्तिका पर ग्रहन लग गया था नागभट सेकिर ने परम बठारक महराजदी राज परमेश्वर की उपादी धरन की राष्ट्रकोर सासक गोविंद ने उत्तर भारत की राजनेति में हस्त्त सेप करना प्रारम कर दिया तथा सबसे पहले उसने अपने भाई इंद्र को गुजरात का राजेपाल बनाया फिर पूरी सक्ति के साहाथ नागभट पर आकरमन किया नागभट बूरी तरह से प्राजित हुआ था तो देखेगा इस वीडियो में हमने वस्तरा जो नागभट सेकिंड के बारे में जानकरी प्राप्त की जो एक्जाम के दस्त्री से बहुत ही मैतों पूर है हमारा वीडियो बार बार देखें और हमारा वीडियो अंतक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत प्राप्त